जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है पीयूष और मैं आपके लिए लेकर आ चुका हूं class 10th Hindi के सभी बहुविकल्पी प्रश्न। जितने भी बहुविकल्पी प्रश्न हैं टॉप के, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉप के बहुविकल्पी प्रश्न और इनके सॉल्यूशन भी मैं इसी वीडियो में बताने वाला हूं, जो कि 100% गारंटी है कि 2024 बोर्ड परीक्षा में आएगा ही, विथ 100% गारंटी के साथ मैं आपको बताने वाला हूं। वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि अब से बिना रुके आपकी 2024 की एकदम धमाकेदार तैयारी करवाई जाएगी, जैसा कि आपको कहीं भी नहीं मिल रहा होगा। जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हैं, आपके मॉडल पेपर हैं, सभी के सॉल्यूशन बताऊंगा, सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सभी के सॉल्यूशन बताऊंगा, क्योंकि काफी सारे बच्चे डरे हुए कि इस बार उनका पेपर कैसा होगा, कैसे क्या उनको नंबर कैसे मिलेंगे। तो अब आपको डरने की कोई आवश्यकता नहीं है, ठीक। चलो अब आपको बताते हैं, सबसे पहला जो हमारा क्वेश्चन है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल किस युग के लेखक है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल किस युग के लेखक हैं? आपके सामने चार ऑप्शन है। पहला है शुक्ल युग, दूसरा है द्विवेदी युग, तीसरा है शुक्लोत्तर युग, चौथा है भारतेंदु युग। तो जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल है, अब देखिए यहां से आप पकड़ लेंगे कि ये शुक्ल युग के हैं, तो यहां पर लगा दोगे शुक्ल, यहां पर देखिए शुक्ल युग रहेगा, शुक्लोत्तर नहीं, शुक्ल युग। ये देखो यहां पर आप कंफ्यूज हो सकते हो शुक्ल या फिर शुक्लोत्तर, तो ये शुक्ल युग के हैं। किस युग के लेखक हैं? शुक्ल युग के। अब इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, गबन विधा, गबन किस विधा की रचना है? गबन किस विधा की रचना है? तो बताओ, नाटक, एकांकी, उपन्यास, कहानी। तो गबन कौन सी रचना है? नाटक है या फिर एकांकी है या फिर उपन्यास है या फिर कहानी है? तो जो गबन है वह उपन्यास है। अगर आपसे कोई पूछ ले तो आप क्या बताओगे? उपन्यास बताओगे, ठीक। अब आगे बढ़ते हैं थर्ड नंबर, जो कि कंकाल के लेखक हैं। अब बताइए कंकाल के लेखक कौन है? कंकाल के लेखक हैं मुंशी प्रेमचंद या फिर जयशंकर प्रसाद या फिर उसके बाद है निराला या फिर रामचंद्र शुक्ल। तो जो कंकाल है, कंकाल के लेखक कौन है? कंकाल के लेखक है जयशंकर प्रसाद, ये आप टिक लगा दोगे। और ये देखो ओएमआर सीट में आपको भरना रहेगा, और ओएमआर सीट कैसे करना है वो भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा, आप अच्छे से समझ के उसको ही भरना जान जाओगे। फिर हमारा चौथा नंबर है कलम का सिपाही कृति है। जो कलम का सिपाही है यह कृति किसकी है? धर्मवीर भारती की है या फिर अज्ञेय की है या फिर जैनेन्द्र कुमार की है या फिर अमृत राय की है। अब इनमें से देखो स्टूडेंट्स, एक तो आपका सही उत्तर होगा। अब आपको तुक्का तो मारना नहीं है, इसलिए जितने भी मैं क्वेश्चंस बता रहा हूं इनको अच्छे तरीके से आपको याद करके जाना है। अगर आप इनको याद करके जाओगे और पेपर में आ गया तो बिल्कुल आप सही सही आंसर लिखोगे और उसके बाद आपको फुल मार्क मिलेगा, ठीक है, फुल मार्क आपको मिलेगा अगर आप सही से उत्तर दोगे तो। अब देखते हैं कलम का सिपाही के, किसकी कृति है?
तो जो कलम का सिपाही है, ये है अमृत राय की कृति। ये डी वाला बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओ एम आर सीट जो रहता है उसमें आपको गोला करना रहता है ऐसे करके, वो मैं आपको बता दूंगा कि किस प्रकार से आपको करना रहेगा। फिर देखिए पांचवा नंबर क्वेश्चन है, शुक्ल युग की समयावधि है। शुक्ल युग की समयावधि क्या है, इसको हम देखते हैं। तो यहाँ से आइए, ये हमारा शुरू होता है कि शुक्ल युग की समयावधि क्या है। चार ऑप्शन है आपके सामने। पहला ऑप्शन है 1900 से 1918 तक, दूसरा है 1919 से 1938 तक, तीसरा ऑप्शन है 1936 से 1943 तक और चौथा है 1850 ईस्वी से लेकर 1900 तक। तो बताइए शुक्ल युग की समयावधि, ये आपको देखिए जितने भी युग होते हैं उनकी समयावधि आपको याद करनी पड़ेगी। मैं मानता हूँ थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन आपको याद करनी पड़ेगी, तभी आपके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल होगा। तो शुक्ल युग जो है 1919 से 1938 तक रहा है, तो ये जो हमारा बी वाला है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। अब देखते हैं हमारा सिक्स्थ नंबर क्या है, साकेत रचना है। साकेत किसकी रचना है? चार ऑप्शन है। पहला है महादेवी वर्मा, दूसरा है सुमित्रा नंदन पंत की, चौथा है आपका, तीसरा है जयशंकर प्रसाद और चौथा है मैथिली शरण गुप्त की। साकेत किसकी रचना है आपको बताना है। साकेत किसकी रचना है? तो महादेवी वर्मा या फिर सुमित्रा नंदन पंत या फिर जयशंकर प्रसाद या फिर मैथिली शरण गुप्त। तो जो साकेत है काफी फेमस है और ये है मैथिली शरण गुप्त की, ये वाला हो जाएगा। अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं, हमारा सातवां नंबर क्या है, महादेवी वर्मा कवित्री हैं। महादेवी वर्मा कवित्री हैं, किस युग की कवित्री हैं? तो ये हैं प्रगतिवादी युग या फिर द्विवेदी युग या फिर छायावाद युग या फिर प्रयोगवादी युग। महादेवी वर्मा, महादेवी वर्मा छायावाद युग की कवित्री हैं। किस युग की हैं? छायावाद युग की। ठीक, अब आगे बढ़ते हैं आठवां, गंगा लहरी रचना है। गंगा लहरी किसकी रचना है? पद्माकर की है या फिर बिहारी लाल की है या फिर भूषण की है या फिर मतिराम। तो गंगा लहरी, गंगा लहरी किसकी है ये बताइए। आठवां नंबर जो क्वेश्चन है, गंगा लहरी ये किसकी रचना है? तो यह है पद्माकर की, ये वाला सही हो जाएगा। अब ये जितने भी क्वेश्चंस बता रहा हूं आपको इनको तैयार करते चलना है। और बता दूं, जब आपका पेपर आएगा, पेपर से लगभग एक महीने पहले क्या होगा वो भी मैं आपको बता देता हूं। पेपर से एक महीने पहले आपको जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस या फिर जो मॉडल पेपर है, जैसा है जैसा पेपर आने वाला होगा वही वही चीज एग्जैक्ट मैं आपको बता दूंगा और वही पढ़ के जाना है। और पेपर में आप अच्छे नंबर लेकर आओगे, मैं गारंटी लेता हूँ पचासी या पंचानवे या फिर नब्बे से किसी का भी नंबर कम नहीं होने वाला है, बल्कि इससे ज़्यादा ही नंबर रहेगा, यह मेरी गारंटी है। ना रहे तो आप चैनल को अनसब्सक्राइब कर देना। अब चलो आगे देखते हैं। नौवां, आधुनिक काल की समय सीमा है। आधुनिक काल की समय सीमा क्या है ये आपको बताना है। अब बताओ आधुनिक काल की समय सीमा क्या होगी?
यहाँ पे देखते हैं नौवां नंबर। पहला है 1919 से 1938, दूसरा है 1936 से 1943, तीसरा है 1918 से 1950, चौथा है अठारह से अब तक। तो आधुनिक काल की समय सीमा क्या होगी? आधुनिक काल की समय सीमा होगी अठारह से अब तक। आधुनिक का मतलब आधुनिक, मॉडर्न, जो अभी चल रहा है। तो अभी क्या चल रहा है? अब तक, मतलब अठारह से अब तक की जितनी भी समय अवधि है वो आधुनिक काल में आती है। अब इसके बाद देखते हैं, महादेवी वर्मा की रचना नहीं है। महादेवी वर्मा की रचना क्या नहीं है? इनमें से कौन सी रचनाएं हैं जो कि महादेवी वर्मा की नहीं है? तो इसको हम देख लेते हैं। चार ऑप्शन है। पहला है निहार, दूसरा है शांत गीत, तीसरा है युगांत, चौथा है दीपशिखा। तो इसमें से कौन सी रचना नहीं है महादेवी वर्मा की? तो युगांत जो सी वाला है ये नहीं है, क्योंकि निहार भी है, सांध गीत भी है और दीपशिखा भी है, लेकिन ये जो है निहार, ये युगांत, ये नहीं है। अब इसके बाद इलेवन नंबर है, हास्य रस का अस्थायी भाव है। देखो हास्य रस का अस्थायी भाव क्या होगा? रति, हास्य, निर्वेद या फिर विस्मय। तो इलेवेंथ नंबर आपको बताना है हास्य रस का स्थायी भाव। तो हास्य रस का स्थायी भाव बी वाला होगा, हास्य। इस पर आपको सही टिक लगा देना है, क्योंकि हास्य, हास्य में देखो आ रहा है ना हास्य, आपको अस्थायी भाव सबका याद कर लेना है, जैसे श्रृंगार रस का याद कर लेना है और ऐसे सभी जितने भी रस हैं सभी के आपको याद कर लेना है। फिर बारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। बारह नंबर क्वेश्चन क्या है? पीपर पात सरिस मंडोला। ये जो है पीपर पात सरिस मंडोला, इसमें पंक्ति में अलंकार है। इस पंक्ति में अलंकार क्या होगा? कौन सा अलंकार है? रूपक अलंकार, उपमा अलंकार, उत्प्रेक्षा अलंकार या फिर अनुप्रास अलंकार। तो पीपर पात सरिस मंडोला, इसमें जो अलंकार होगा वो बताना है। तो इसमें आपका अलंकार होगा उपमा अलंकार। कौन सा अलंकार होगा? उपमा किया जा रहा है, मतलब तुलना की जा रही है। उपमा क्या होता है अलंकार? जिसमें तुलना की जाए। तो ये पीपर पात सरिस मंडोला। अब उसके बाद तेरह नंबर क्वेश्चन, तेरह नंबर जो है सोरठा छंद में चरण होते हैं। जो सोरठा होता है इसमें कितने चरण होते हैं? इसमें काफी सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन कंफ्यूज नहीं होना है, आपको इसमें चार लगा देना है, जो आपका ए वाला है ऑप्शन चार, क्योंकि सोरठा जो है उसमें कितने चरण होते हैं? चार चरण होते हैं, ठीक है, होते हैं। सोरठा छंद में चार चरण होते हैं। अब चौदह नंबर क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। जो चौदह नंबर है, उपदेश शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है। उपदेश शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग कौन सा होगा? उ होगा, आ होगा, उप होगा, अन होगा। तो ये बताइए चौदह नंबर जो क्वेश्चन है इसका कौन सा सही होगा? इसका सही होगा सी, उप। अब ये क्यों सही होगा दिखाता हूँ। उपदेश, उपदेश में उपसर्ग पूछा है। उपसर्ग क्या होता है? किसी भी शब्द के पहले लगता है। इसमें क्या लगा है? उप लगा है, तो ये जो उप होगा यह बिल्कुल सही हो जाएगा। अब उसके बाद बढ़ते हैं पंद्रह नंबर क्वेश्चन पर। देखो पंद्रह नंबर जो क्वेश्चन है वह क्या है? पंद्रह नंबर क्वेश्चन है हमारा कि प्रत्यय के भेद हैं। प्रत्यय के भेद कितने होते हैं? तो प्रत्यय के दो भेद होते हैं, यहां पर लगा देना है। ये सब क्या है क्वेश्चंस आपको याद करने पड़ेंगे। तो मैं जितने ये क्वेश्चन बता रहा हूं, जितने आपको सॉल्व करवा रहा हूं ना, इनको अच्छे से तैयार कर लो। अगर आपके परीक्षा में आ गए तो बिना सोचे समझे आप डायरेक्ट आंसर पर टिक लगाओगे, आपका आंसर गलत नहीं होगा। लाभ हानि, हानि लाभ में समास है। अब देखिए इसमें हानि और लाभ का अगर आप क्या करेंगे, संधि विच्छेद करेंगे तो क्या आएगा? हानि और लाभ। देखो हानि लाभ मतलब हानि और लाभ, ठीक। अब अगर बीच में मैंने आपको बताया बीच में और आ गया संधि विच्छेद करने पर, तो वह कौन सा समास होता है? द्वंद्व समास होता है। ए वाला सही हो जाएगा। और आप एक तरीका ऐसे ही पहचान सकते हो, बीच में यह हाइफन लगा रहेगा, जैसे हो गया माता पिता, ठीक, और होता है भाई बहन और देश विदेश, ठीक। बीच में ऐसे अगर हाइफन लगा रहता है और उसका संधि विच्छेद करने पर और आता है तो आप लगाओगे द्वंद्व समास। अब इसके बाद सत्रह नंबर क्वेश्चन है। सत्रह नंबर क्वेश्चन क्या है? मछली का पर्यायवाची है। जो मछली होती है, मछली का पर्यायवाची क्या होता है? तो मछली का पर्यायवाची होता है, इनमें से देखते हैं, द्विज रसना मूढ़ मीन। जो मीन है यह होता है मछली का पर्यायवाची। अब इसके बाद अठारह नंबर क्वेश्चन है, यद्यपि में कौन सी संधि है? यद्यपि में कौन सी संधि है? अयाद संधि है, दीर्घ संधि है, यण संधि है, फिर वृद्ध संधि है। यद्यपि में आप बताइए यद्यपि में कौन सी संधि होगी? यद्यपि में होगी यण संधि। सी नंबर वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अब उसके बाद उन्नीस नंबर क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। उन्नीसवां नंबर क्वेश्चन है, मधु शब्द का द्वितीय विभक्ति बहुवचन रूप है। जो मधु है, मधु का द्वितीय विभक्ति बहुवचन कौन सा होगा? तो बताना है आपको, ये होगा मधुनी, ठीक है, मधुनी डी वाला जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। अब बढ़ते बीसवें नंबर क्वेश्चन पर। देखो हमारा जो बीसवां नंबर क्वेश्चन है, पठेताम धातु का वचन एवं पुरुष है। पठेताम धातु का वचन एवं पुरुष कौन सा होगा? प्रथम पुरुष बहुवचन या फिर प्रथम पुरुष द्विवचन, प्रथम पुरुष एक वचन या फिर मध्यम पुरुष द्विवचन। तो आपको बताना है बीसवां नंबर का क्या हो जाएगा, पठेताम धातु का वचन एवं पुरुष। तो इसका वचन एवं पुरुष होगा प्रथम पुरुष द्विवचन।
ठीक है, जो बी वाला है ये बिल्कुल सही हो जाएगा, प्रथम पुरुष बहुवचन होगा, तो ये सॉरी द्विवचन होगा, प्रथम पुरुष द्विवचन, तो ये हो जाएगा। अब एक चीज आप ध्यान से समझना जो मैं आपको बताना चाहता हूं, इस वीडियो में मैंने क्या आपको ट्वेंटी एमसीक्यू बता दिया, ठीक है, मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। अब इसी प्रकार से आपके कुछ और एमसीक्यू हैं वो भी आएंगे, और आप जो जो वीडियो चाहते हो उसको क्या करना, कमेंट कर देना, और 2024 बोर्ड एग्जाम के लिए इतनी तगड़ी तैयारी करवा दूंगा कि जो भी स्टूडेंट्स अभी तक कुछ भी नहीं पढ़े हैं, उनको लगता है कि हम फेल हो जाएंगे, उनके भी कहीं ना कहीं पचहत्तर परसेंट या फिर पचासी परसेंट तो आएंगे ही आएंगे। बाकी जो जिन्होंने दो महीने तीन महीने पढ़ी पढ़ाई की है उनके तो पचासी प्लस ही रहने वाले हैं, नब्बे प्लस पंचानवे प्लस, क्योंकि आप देख सकते हो यार पिछली बार काफी सारे ऐसे बच्चे थे जो कि बिल्कुल नहीं पढ़े थे, लेकिन इस चैनल से पढ़कर बहुत अच्छे नंबर लेकर आए हैं। तो आप भी उसके लिए क्या करो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, जितने भी वीडियोस मैं बना रहा हूं उनको देखते जाओ और वो चीजें बस आप पढ़ो, और कुछ नहीं पढ़ना, स्कूल कोचिंग कुछ नहीं बस, लेकिन जो चीजें मैं बता रहा हूं उनको पढ़ाई करके आप बहुत अच्छे नंबर ला सकते हो। ठीक है दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही, अब मिलते हैं हम आपसे और किसी नेक्स्ट वीडियो में।